आलसी लड़की और मेहनती लड़की। एक दूर दराज के गांव में एक घर था। एक घर जिसमें एक पति पत्नी रहते थे। दोनों की ही एक एक लड़की थी अपने पूर्व विवाह से। पत्नी अपनी बेटी को बहुत ज्यादा प्यार करती थी। वो उसे पहनने के लिए नए नए कपड़े देती और कभी उसे काम करने नहीं कहती। इस तरह उसकी लड़की बहुत आलसी हो गई थी। वो पूरा दिन बिना कुछ किए बैठे रहती और स्वयं की प्रशंसा करती रहती। दूसरी ओर पत्नी अपनी सौतेली बेटी से बहुत बुरा व्यवहार करती थी।
तुम यहाँ क्यों बैठी हो? चलो उठो और घर साफ करो।
पर माँ, मैंने आज सुबह ही पूरा घर साफ किया है।
मुझसे बहस मत करो, जो मैं कहती हूँ वही करो।
ठीक है माँ।
वो उससे पूरा काम करवाती और फिर भी वो लड़की कभी शिकायत नहीं करती थी। वो वही काम बार बार करती बिना थके। उसके पिता ये सब देखते। अपनी बेटी के लिए उसके हृदय में पीड़ा उठती, पर वो कुछ नहीं कर सकता था। समय के साथ वो बहुत कमजोर हो गया था और स्वस्थ नहीं रहता था। मेरी प्यारी बेटी, मुझे बहुत दुख है कि मैं तुम्हें कुछ नहीं दे सकता।
नहीं पिताजी, आप दुखी ना हो। आपने पूरा जीवन मेरी देखभाल की है और मुझसे प्रेम किया है। अब मेरी बारी है आपकी देखभाल करने की। मैं काम करूंगी और बहुत सारा पैसा कमाऊंगी। हमारे लिए ये कठिन समय है, ये जल्दी ही गुजर जाएगा।
पत्नी खामोशी से ये सब सुन रही थी।
मैंने इसके बारे में क्यों नहीं सोचा? मुझे उसे किसी धनवान परिवार में काम पर लगाना चाहिए। मैं उसे पैसा कमाने बाहर भेज दूंगी और वो जो कुछ भी कमाएगी वो मेरा होगा। मैं और मेरी बेटी फिर वो जीवन बिताएंगे जो मुझे हमेशा से चाहिए था। तुमने सही कहा, तुम्हारा पिता बहुत ज्यादा बीमार रहता है और फिर दूसरे खर्चे भी तो हैं। तुम बाहर जाकर किसी धनवान परिवार में काम क्यों नहीं करती? तुम एक अच्छी नौकरानी बन सकती हो।
<laughs> तुम्हारी ये हिम्मत कैसे हुई? इसके बजाय तुम अपनी बेटी को क्यों नहीं भेजती?
ओ, मैं भेजूंगी, पर जानते हो, वो अपने सुंदर हाथों और नाजुक पांवों के प्रति हमेशा चिंतित रहती है। वो अपनी सुंदरता खो देगी अगर उसे काम करना पड़े। वैसे भी तुम्हारी बेटी कुछ खास सुंदर नहीं है, उसे काम के लिए बाहर जाने में कोई नुकसान नहीं होगा। <laughs> तो ये अब तय हो गया, कल सुबह तुम निकलोगी किसी धनवान परिवार के घर काम ढूंढने के लिए।
ओह, वो सुंदरता के बारे में क्या जानती है? तुम्हें काम करने की जरूरत नहीं बेटी।
नहीं पिताजी, मैं काम करना चाहती हूँ। अपने कर्तव्य से मुंह मोड़ने पर कुछ नहीं मिलता। आप चिंता ना करें, आपने मुझे अच्छी परवरिश दी है। मैं जानती हूँ एक दिन मेरे यत्नों का फल मिलेगा।
अगले दिन वो लड़की जाने के लिए तैयार थी। वो एक धनवान परिवार में काम ढूंढने जाने वाली थी। उसकी सौतेली मां ने यात्रा के लिए उसे खाने पीने को कुछ नहीं दिया, पर लड़की ने बुरा नहीं माना। आह, अपना अच्छे से ख्याल रखना मेरी बच्ची, और याद रखना, कोई भी यदि सहायता मांगे तो उसे मना मत करना और मेहनती बने रहना। जो कुछ भी करो उसे पूरे मन से करना।
हाँ, मैं ये याद रखूंगी पिताजी।
और वो बेटी चली गई। वो पर्वत दर पर्वत पैदल चलती गई। उसे कुछ नहीं मिला। वो कई दिन तक चलती रही पर उसे कुछ दिखाई नहीं दिया। और फिर भी उसने आशा नहीं छोड़ी। उसने वो याद रखा जो उसके पिता ने कहा था, कोई भी यदि सहायता मांगे तो उसे मना मत करना और मेहनती बने रहना। जो कुछ भी करो उसे पूरे मन से करना।
इस समय मुझे पूरी तरह से केंद्रित रहना है काम ढूंढने पर। मुझे यही करना होगा और मैं इसे अपने पूरे मन से करूंगी। चाहे इसमें कितना भी समय लगे, मैं हार नहीं मानूंगी।
थोड़ी दूर आगे जाकर उसे एक बोलने वाला वृक्ष मिला। वो पूरी तरह सूखा हुआ था।
कैसी हो बच्ची? लगता है तुम कहीं जा रही हो। मेरी मदद करो अपनी सूखी टहनियों से छुटकारा दिलाने में। बदले में मैं तुम्हारे लिए कोई भलाई का काम करूंगा।
ओह बेशक।
लड़की फिर पेड़ पर चढ़ी और अपने हाथ से सभी सूखी टहनियां तोड़ डालीं। वो तब तक नहीं रुकी जब तक वो वृक्ष सूखी टहनियों से पूरी तरह मुक्त न हो गया और नए पत्ते और फल निकल आए। पेड़ ने उसका धन्यवाद किया और लड़की आगे चली। थोड़े दूर जाकर उसे मिली एक मुरझाई हुई दाखलता। उस दाखलता के साथ एक अजीब सा फावड़ा था। दाखलता ने उस लड़की से बात की।
नमस्ते, क्या तुम मेरी जड़ों के इर्द गिर्द गुड़ाई करोगी? बदले में मैं तुम्हारे लिए एक भला काम करूंगा।
लड़की ने फावड़ा लिया और वो खुदाई करने लगी जब तक कि उसकी हथेलियां सूज नहीं गईं।
ओह, तुम्हारे हाथ में दर्द हो रहा होगा।
कोई बात नहीं, वो अच्छे हो जाएंगे। तुम जरूरतमंद थे और मुझे तुम्हारी मदद करनी चाहिए थी।
दाखलता ने उसका धन्यवाद किया और वो लड़की आगे चली। थोड़ी दूर जाकर उसे मिला एक टूटा हुआ तंदूर और उसने उसे पुकारा।
हे सुनो, हे लड़की, क्या तुम मेरे हाथ साफ करके मुझे सुधारोगी? बदले में मैं तुम्हारे लिए कुछ भलाई का काम करूंगा।
लड़की ने देखा कि उस तंदूर में बहुत सी दरारें थी। उसने कुछ समय तक सोचा, फिर वो थोड़ी मिट्टी लाई और उसे अपने पैरों से रौंदा। फिर उसने वो मिट्टी सभी दरारों को भरने के लिए इस्तेमाल की। अब वो तंदूर पहले की तरह नया हो गया था।
धन्यवाद, पर तुम्हारे हाथ और पांव गंदे हो गए।
कोई बात नहीं, मैं उन्हें पानी से धो सकती हूँ। तुम्हें जरूरत थी और मुझे तुम्हारी मदद करनी चाहिए थी।
फिर वो लड़की आगे बढ़ी। थोड़ी दूर जाकर उसे मिला एक टूटा हुआ कुआं। उसने भी उससे बात की।
ओह, नमस्ते। क्या तुम बासी पानी निकालोगी और मुझे सुधारोगी? और बदले में मैं तुम्हारे लिए कोई नेक काम करूंगी।
लड़की ने सारा बासी पानी बाहर निकाला और कुआं धोकर रगड़कर साफ किया।
ओह, तुम्हारे कपड़े पूरे गंदे हो गए।
कोई बात नहीं, मैं उन्हें धो सकती हूँ। तुम्हें जरूरत थी और मुझे तुम्हारी मदद करनी चाहिए थी।
कुएं ने उसका धन्यवाद किया और वो लड़की आगे चली। थोड़ी दूर जाकर उसने एक बहुत प्यारी सी धीमी आवाज सुनी। वो एक कुत्ता था। कुत्ता मिट्टी से सना हुआ था और उसके लंबे लंबे बाल थे।
क्या तुम मेरे बाल काटोगी और मुझे नदी में नहलाओगी? बदले में मैं तुम्हारे लिए एक भला काम करूंगा।
और लड़की ने वही किया। अब कुत्ता प्रसन्न और स्वस्थ दिख रहा था। उसने लड़की का धन्यवाद किया। लड़की ने खुद नदी में स्नान किया और आगे बढ़ी। जल्दी ही अंधेरा होने लगा। वो एक घर के करीब आई जहां सात परियां रहती थीं।
आम, विघ्न डालने के लिए क्षमा करना, पर बाहर बहुत अंधेरा है। क्या आज रात मैं रुक सकती हूँ? तुम जा कहाँ रही हो? मैं काम की तलाश में हूँ। तो ये बात है, तुम यहाँ काम क्यों नहीं करती? यहाँ सात कमरे हैं, तुम्हें सभी छह कमरे हर रोज साफ करने होंगे। पर याद रखना, कभी भी सातवें कमरे में प्रवेश मत करना। क्या तुम राजी हो? ओह, मैं बहुत आभारी हूँ, धन्यवाद। जैसा आपने कहा है मैं वैसा ही करूंगी।
और उस लड़की ने बिल्कुल वैसा ही किया। वो हर दिन उठती और सभी छह कमरे साफ करती। उसने कभी सातवें कमरे की ओर नहीं देखा। एक साल बीत गया और उस लड़की ने काफी पैसा कमा लिया। अब वो अपने बीमार पिता के पास वापस जाना चाहती थी।
इससे पहले कि तुम जाओ, हमें ये बताओ कि तुम सातवें कमरे के प्रति उत्सुक क्यों नहीं थी?
मेरे पिता ने मुझे सिखाया था कि मैं हमेशा अपने कर्तव्यों का पालन करूं। जब तक मैंने यहाँ काम किया, मेरा कर्तव्य था कि आपकी आज्ञा मानूं। हम तुम्हारी ईमानदारी से बहुत प्रसन्न हुए बच्ची। तुम्हारी मेहनत कशी ने हम पर बहुत प्रभाव डाला। मेरे साथ आओ, तुम्हारे फल पाने का समय हो गया।
परियां लड़की को सातवें कमरे में ले गई। वहां अंदर सोने और चांदी की मोहरों का ढेर लगा था।
जाओ और उन सिक्कों पर लोटो। जो भी तुम्हारे साथ चिपके वो तुम्हारा हो जाएगा।
लड़की ने वही किया जो उससे कहा गया। वो सोने के सिक्कों के ढेर पर लोटी और फिर वो चांदी के सिक्कों के ढेर पर लोटी। वो एक सितारे की तरह चमकने लगी क्योंकि सभी सिक्के उससे चिपक गए थे। उसने परियों को अलविदा कहा और वहां से निकल पड़ी। वापसी की राह पर उसे वो कुत्ता मिला जिसे उसने नहलाया था। अब उस कुत्ते पर मोती लटक रहे थे बजाय बालों के।
इधर आओ लड़की, तुमने मेरी मदद की थी जब मुझे जरूरत थी। अब आओ और जितने भी मोती चाहिए तुम्हें वो ले लो।
लड़की ने अपने हाथ, पांव और गले में मोतियों की माला लपेट ली। उसने कुत्ते का धन्यवाद किया और वहां से निकल पड़ी। थोड़ी दूर जाकर उसे वो कुआं मिला जिसे उसने साफ किया था।
इधर आओ लड़की, तुमने मेरी मदद तब की थी जब मैं जरूरतमंद थी। मेरा पानी पीकर अपनी प्यास बुझाओ।
बहुत से सुराही वहां रखे थे यात्रियों के लिए। लड़की ने एक सुराही ली, उसे पानी से भरा और जी भर कर पानी पिया। उसने कुएं का धन्यवाद किया और वो वहां से चली गई। थोड़ी दूर जाकर उसे वो तंदूर मिला जिसकी उसने मरम्मत की थी।
इधर आओ हे लड़की, तुमने मेरी मदद की थी जब मुझे जरूरत थी। आओ ये ताजा डबल रोटी और केक खाओ।
तो उस लड़की ने जी भर कर खाया और कुछ अपने पिता के लिए ले लिया। फिर उसने तंदूर का धन्यवाद किया और वहां से चली। थोड़ी दूर जाकर उसे वो दाखलता मिली जिसकी उसने गुड़ाई की थी।
आओ लड़की, तुमने तब मेरी मदद की थी जब मुझे जरूरत थी। चलो आओ और ये रस पियो।
तो उस लड़की ने जी भर कर रस पिया और कुछ अपने पिता के लिए ले लिया। उसने दाखलता का धन्यवाद किया और वहां से आगे चली। थोड़ी दूर जाकर उसे वो वृक्ष मिला। वृक्ष अब फलों से लदा हुआ था।
आओ लड़की, तुमने तब मेरी मदद की थी जब मुझे जरूरत थी। आओ और ये ताजा नाशपातियां खाओ।
तो उस लड़की ने जी भरकर नाशपातियां खाईं और कुछ अपने पिता के लिए ली। उसने पेड़ का धन्यवाद किया और वो वहां से निकल पड़ी। वो अपने पिता को देखकर बहुत खुश हुई। वो अब बीमार नहीं था। वो दरवाजे पर उसकी प्रतीक्षा कर रहा था। वो अपने पिता की ओर दौड़ी और उन्हें गले लगा लिया। जब मां आई, वो पति को स्वस्थ और धनवान देखकर आश्चर्यचकित हो गई। उसने लड़की की ओर देखा। वो सर से पांव तक सोने और चांदी में लिपटी हुई थी। सौतेली मां की ओर ध्यान न देते हुए पिता और बेटी दोनों घर के अंदर गए। सौतेली मां ने यह जान लिया कि अब उसका पति उसे कुछ नहीं लेने देगा। उसने फौरन अपनी बेटी को बुलाया और उसे कहा कि जाकर एक धनवान परिवार में काम की तलाश करे।
सुनो, अब तुम तुम्हें उससे ज्यादा पैसा कमाना होगा। मुझे तुम पर भरोसा है। उसे मोती मिले हैं, तुम्हें माणिक मिलेंगे।
बेटी ने हाथ हिलाकर अलविदा कहा और चलने लगी। वो ज्यादा दूर नहीं चली थी जब वो एक वृक्ष के पास आई जो पूरी तरह सूखा हुआ था। वृक्ष ने उससे कहा कि एक नेक काम के बदले वो उसकी सूखी टहनियों से उसे छुटकारा दिलाए।
ओह, क्या बकवास कर रहे हो? मैं तुम्हारी सूखी टहनियों के लिए अपने सुंदर हाथों और पांव को गंदा नहीं करूंगी, चाहे कुछ भी हो जाए।
और वो आगे बढ़ी। थोड़ी दूर जाकर उसे एक मुरझाई हुई दाखलता मिली जिसने उससे कहा कि एक नेक काम के बदले वो उनकी जड़ों की गुड़ाई करे।
इस तपती धूप में मैं अपने साफ हाथ और सुंदर पांव को कभी गंदा नहीं करूंगी तुम्हारी मुरझाई हुई जड़ों के लिए, चाहे कुछ भी हो जाए।
और वो आगे बढ़ी। थोड़ी दूर जाकर उसे मिला एक टूटा हुआ तंदूर, जिसने उससे कहा कि एक नेक काम के बदले वो उसकी मरम्मत करे।
मैं अपने साफ हाथ और सुंदर पांव को गंदा नहीं करूंगी, चाहे कुछ भी हो जाए।
वहां से आगे चलकर उसे मिला एक कुआं, जिसने उससे कहा कि एक भले काम के बदले वो उसकी सफाई करे।
तुम पानी का कुआं हो, स्वयं को साफ करो। मैं अपनी सुंदर हाथों और सुंदर पांव को गंदा नहीं करूंगी, चाहे कुछ भी हो जाए।
वहां से आगे चलकर उसे मिला एक कुत्ता, जिसने उससे कहा कि एक भले काम के बदले वो उसे नहलाए। पर वो लड़की चीखती हुई भाग गई और कहा कि वो अपने साफ हाथ और सुंदर पांवों को कभी गंदा नहीं करेगी। आगे जाकर उसे मिला एक घर और उसने पूछा कि क्या वो रात भर वहां रह सकती है। वो घर था उन सात परियों का। पहले की तरह ही परियों ने उससे कहा कि वो एक साल तक वहां रहे और छह कमरों की साफ सफाई करे।
पर याद रखो, सातवें कमरे में प्रवेश मत करना।
लड़की मान गई। हर दिन वो उठती और वो सभी छह कमरे साफ करती, पर जल्दी ही उसकी उत्सुकता उस पर हावी हो गई और उसने सातवें कमरे में प्रवेश किया। अंदर अंधेरा था और सोने और चांदी की मोहरों की बजाय वहां मेंढक और मधुमक्खियां थीं। उन्होंने उसे इतनी बुरी तरह डसा कि वो पूरी तरह जख्मी हो गई। परियों के लौटने की प्रतीक्षा किए बिना ही लड़की घर से बाहर भाग गई। वापसी की राह पर उसे वो कुत्ता मिला जो मोतियों से ढका था। वो उसके पीछे भागी ताकि मोती ले सके, पर कुत्ता गायब हो गया। थोड़ा आगे जाकर उसे मिला वो कुआं जिसे साफ करने से उसने मना कर दिया था। जैसे ही वो पानी पीने नीचे झुकी, पानी नीचे सरक गया और उसका हाथ वहां तक ना पहुंच सका। थोड़ी दूर जाकर उसे वो तंदूर मिला जिसकी मरम्मत करने से उसने इनकार किया था। उसके नजदीक ही ताजी डबल रोटी और केक पड़े थे, पर जैसे ही उसने उन्हें छूने की कोशिश की उसके हाथ जल गए। थोड़ी दूर जाकर उसे वो दाखलता मिली जिसने उसे गुड़ाई करने कहा था। वो बहुत ही प्यासी थी, पर दाखलता ने उसे रस नहीं पिलाया। आगे जाकर उसे वो वृक्ष मिला जिसकी सहायता करने से उसने इनकार किया था। वो हरे पत्तों और नाशपातियों से लदा था, पर जैसे ही नाशपाती तक पहुंचने की उसने कोशिश की, वृक्ष इतना ऊंचा हो गया कि वो उसकी पहुंच से बाहर हो गया। वो लड़की फिर वहां से चली गई। वापस घर आने पर उसकी मां दरवाजे पर ही खड़ी थी सोने चांदी और माणिक देखने के लिए, पर उसकी बेटी लौटी थी गंदे कपड़ों में जख्मों के साथ। देख लिया तुमने, आलसीपन से कोई फायदा नहीं होता। एक विनम्र और ईमानदार दिल ही फल पाता है। अब इस घर में तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं है, चली जाओ यहां से। पत्नी और बेटी ने घर छोड़ दिया। पिता और उसकी मेहनती बेटी फिर से राजी खुशी रहने लगे।